Hello guys, welcome to SKM digital technology. दोस्तों अगर आप गूगल पे यूज करते हैं तो आपको एक upi lite का ऑप्शन देखने को ज़रूर मिला होगा। तो upi lite आखिर है क्या, इसको कैसे यूज करते हैं, आज की इस video में हम लोग जानेंगे। सबसे पहले हम यह जान लेते हैं कि आखिर upi lite का काम क्या है, इस फीचर को क्यों लाया गया है। दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि जैसे कि आप गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम कई तरह के एप्लीकेशन यूज करते हैं। मान लीजिए गूगल पे आप यूज कर रहे हैं तो जब भी आपको किसी को ट्रांजैक्शन करना होता है तो आप क्या करते हैं, सीधे बैंक से ट्रांजैक्शन करते हैं। बार बार इस तरीके से आप करते हैं तो आपके बैंक से बहुत ज़्यादा ट्रांजैक्शन हो जाता है। तो आपको क्या करना है, जो upi lite का ऑप्शन आया है उसमें आप एक बार जितना अमाउंट ऐड करना चाहते हैं उतना ऐड कर सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए आपने एक हज़ार रुपये उसमें ऐड कर दिया है तो दोबारा आपको पेमेंट करने के लिए ना तो आपको पिन डालने की ज़रूरत पड़ेगी और न ही आपको बैंक से ट्रांजैक्शन करने की आवश्यकता पड़ेगी। आप upi lite से पेमेंट कर सकते हैं ईजिली, इससे आपके बैंक अकाउंट से बार बार ट्रांजैक्शन नहीं होगा। तो दोस्तों आज की इस video में हम लोग जानेंगे कि किस तरीके से हम गूगल पे में upi lite को एक्टिवेट करके यूज कर सकते हैं। तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं।
गूगल पे में upi lite को एक्टिवेट करने के लिए आपको सबसे पहले अपने मोबाइल फ़ोन के होम स्क्रीन पर आना होगा। उसके बाद आपको अपने मोबाइल फ़ोन में गूगल पे एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, मैंने गूगल पे एप्लीकेशन को ओपन कर लिया है। उसके बाद आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा प्रोफाइल का, आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर तीन ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, एक बैंक अकाउंट का, दूसरा रुपए क्रेडिट कार्ड का और तीसरा आपको upi lite पे का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो सिंपली आपको इस पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपको सबसे पहले ऐड बैलेंस अकाउंट का ऑप्शन देगा, तो यहाँ पर आपको सबसे पहले अमाउंट को ऐड कर लेना है। अगर आप अपने अकाउंट को चेंज करना चाहते हैं तो आप यहाँ चेंज पर क्लिक करेंगे और यहाँ से आप अपने अकाउंट को चेंज कर सकते हैं। उसके बाद नीचे आपको ऑप्शन देगा ऐड, उसके बाद आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर अब आपको अपना पिन इंटर कर लेना है। तो चलिए हम अपना पिन इंटर कर लेते हैं। पिन इंटर करने के बाद जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि अभी add money to UPI lite यहाँ पर दिखाई दे रहा है साइड में। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर पाँच सौ रुपये ऐड हो गया है। अब सिंपली हम यहाँ गॉट it पर क्लिक करेंगे। जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर ऐड हो गया। अब इसको कैसे चेक करना, चेक करने के लिए आप यहाँ बैंक अकाउंट पर क्लिक करेंगे, नीचे देखेंगे तो यहाँ पर upi lite जिस बैंक से मैंने सेट किया है यहाँ पर उस बैंक का नाम आ गया है। अब अगर मान लीजिए किसी को भी पेमेंट करना है तो सिंपली आपको क्या करना है, जैसे ही upi lite सेट हो जाने के बाद अब मान लीजिए आपको किसी को भी पेमेंट करना है, जैसे मान लीजिए मुझे इनको पेमेंट करना है तो जस्ट हम इस पर क्लिक करेंगे और इस पर क्लिक करेंगे। पे पर क्लिक करने के बाद अब जैसे मान लीजिए मुझे दस रुपये सेंड करना है तो हम यहाँ दस टाइप करेंगे। उसके बाद इस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर हमें यूपीआई पिन डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे ऑटोमेटिक पेमेंट हो जाएगा। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि विदाउट यूपीआई पिन का पेमेंट सक्सेसफुल हो गया। तो इस तरीके से आप upi lite को सेट करके और ईजिली पेमेंट कर सकते हैं। आपको बार बार बैंक से ट्रांजैक्शन करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी।
तो दोस्तों I hope आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से हमें upi lite को एक्टिवेट करना है और किस तरीके से यूज करना है। तो अगर आपको video पसंद आई है तो video को लाइक करिए, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करिए और अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लीजिए, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए इस तरीके की नई नई video लेकर आता रहता हूं। तो दोस्तों मिलते हैं फिर आपसे नेक्स्ट video में। Thanks for watching this video.